जिसको सुनकर जिसको देखकर इस देश का युवा भी निशब्द हो गया है आंके भरी हुई है दुख, दर्द, समवेदनाएं सब चोटे पड़ जाते हैं आज मैं सही कहूं तो शब्द मेरे पास भी नहीं है कि मैं कहां से शुरू करूँ और कहां खतम करूँ लेकिन ये सब कुछ आजाद भारत में सेकुलर इंडिया में 32 साल पहले हुआ लेकिन किसी को कोई दर्द नहीं हुआ मेरे साथ इस विशे पे बात करने के लिए कई कश्मीरी पंडित हैं मेरे साथ मनोज रगवंची है जिनोंने इंटिव्यू किया उस निर्मम व्यक्ति का जिसने बोला मैंने कश्मीरी पंडितों को मारा मेरे साथ कश्मीरी पंडित ललित अंबरदार है जाने वारे टीवी पैनलिस्ट है आँखे नम है उनकी डॉक्टर सुधान शुतिर्वेदी है बीजे पी के सांसद है मेरे साथ इर्फान हाफिस डोन है एड्वोकेट है शोहिब जबही है मुस्लिम चिंतक है सल्मान निजामी है नेता एकॉंगरिस पार्टी के और कश्मीरी अक्टिविस्ट भी है लेकिन जब नारे लगाए जा रहे थे तेरा मेरा रिष्टा क्या ला इला इले ला जब नारे लगाए जा रहे थे अल्ला उख अक्बर के तो शायद किसी सेकुलर इंडियन को कोई तकलीफ नहीं हुई मेरे साथ यहाँ पर जोगी साब भी है जो की कश्मीरी पंडित है पेशे से इंजिनियर है टेलिकॉम इंजिनियर ही है और जिन बाल कृष्ण गंजु को मारा गया था जिनकी निर्मम हत्या हुई थी उनके करीबी मित्रों में से एक है एक रात पहले उन से बात हुई इनकी क्या हुआ था सबसे पहले मैं उनी से यह जानने की कोशिश करूगा जोगी साब अलो बालकरिंशन गंजू सर्कल सकाटरि तही यूनियर टेलिकॉम आफिसर्थ एस्सेटाइशन एक जो हमारी सनुस्था थी जोनियर टेलिकॉम ती सहजार इनजनेर्स फ्रूट कंट्री वह हमारे सर्क्राइटरी थे जिनेट के कि मैं असिस्टंट जनलिक्स सेकेटरी था यहां दिल्ली में उनकी कियो हट्या हुई इट इस बीग वाइड ली प्रॉपगेटिट इस नॉंसेंस उनकी हट्या इसलिए हुई कि वो ट्रू प्रेयोटी थे उन्होंने एक सर्क्यूलर निकाला प्रिंट शर्क्यूलर इए अल्सक्राइटरी थे थे यहुद्ध इस नो थे जिए रिखाओ घ्यागा इस कियो हम लिए जो लीग दोस्रा इस काम जो तोस्क्राइट थेख यह लेट लेड्सपेटिड्री का टेलिफोन sub engineer science में specifically on electronic carriage एक्षेज़ के एक्सपर्ट थे ही शिफ्टेड़ तेलेफोन वास इन्स्टूमेंटल इन् शिफ्टिंग तेलेफोन स्ट्राजर एक्षेज़ से बर्जुला electronic a lucky सिट एठ एष शिफ्ट या टेलफोन उन्हीं उन्हें दो कार्नुंग कि वज़े सहीं ही वास मरड़र कैसे मारा गया था और ही वास मौंड़र उसके गर में में ये शाम को साड़े दस उसके गर में टेरी इस सो गुज गज़ गे और और the most deplorable thing is उसका उसका जो उसका जो पडोसी था जिसको वो सस्टिनस दे रहा था 10-15 दिन से उसी ने उनको बोला वो कहां चुपा हुआ है कहां चुपे हुए थे वो ड्रम में चुपे हुए थे राइस ड्रम में चुपे हुए थे वह आगे उनको अनोंने उनको देख पंप ब्लेट से उधर ही मार दिया गोलिया चला एक ड्रम के लिए और सुनिये नो I don't add here सबसे वर्स चीज़ हम यहां दिल्ली में थे मैं असिस्टन जनरल सेकेटरी था मेरे जनरल सेकेटरी हम के बागची थे हम गे जोर्ज फरनेंडिस के पास जो मिनिस्टर फार कश्मीर एफिर से, he was very sympathetic उन्होंने का he was true patriotic he was a martyr those were the words I will do my best इसको rehabilitate करने के लिए everything he said and he said finally आपके होम मिनिस्टर मुझे बोला आपके स्टेट से है लेड श्री मुफ्ती मौमब साइद आप उसको क्यों नहीं मिलते हैं believe me, he was so cold he was so unresceptive nothing, nothing, nothing it was deplorable on his part जो उसका attitude हम देखेंगे होते रहते हैं होते रहते हैं है, yes, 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 yes those words I mean, it sends shivers down your spine जो नुने बोला and यसीन मुल्क he was identified he was identified by almost every Indian by every Kashmiri that he was heading the gang of perpetrators of murder and it was disgraceful on the part of then prime minister to greet and meet him then prime minister of this country met him, greeted him Dr. Manmohan Singh yes a shameful act that's what I am jeep, मै